AKASHVANI MADHYA PRADESH से प्रस्तुत हैं प्रादेशिक समाचार। नमस्कार, समाचारों के साथ मैं शेख महजबीन अलमास। सबसे पहले इस बुलेटिन के मुख्य समाचार। प्रदेश के नए मंत्रिमंडल की हुई पहली बैठक, जन कल्याणकारी योजनाओं पर हुई चर्चा। यातायात व्यवस्था सुधारने के लिए भोपाल में बीआरटीएस को हटाने के दिए गए निर्देश। प्रधानमंत्री NARENDRAMODI कल वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से विकसित भारत संकल्प यात्रा के लाभार्थियों से करेंगे संवाद। और प्रदेश में 29 दिसंबर से हल्की बारिश के आसार, तापमान में और गिरावट की संभावना। अब समाचार विस्तार से। मुख्यमंत्री डॉक्टर मोहन यादव ने मंत्रालय में बैठक में मंत्रीगण से चर्चा की। बैठक में मुख्य रूप से जन कल्याण से संबंधित योजनाओं, विकसित भारत संकल्प यात्रा की गतिविधियों और संकल्प पत्र के बिंदुओं पर चर्चा हुई। बैठक में उप मुख्यमंत्री जगदीश देवड़ा और राजेन्द्र शुक्ल सहित मंत्रिमंडल के सदस्य बैठक में उपस्थित थे। बैठक के पश्चात मुख्यमंत्री डॉक्टर यादव ने मुख्य सचिव श्रीमती वीरा राणा से चर्चा कर आवश्यक निर्देश दिए। सदस्यों ने जन कल्याण से जुड़े विभिन्न विषयों पर महत्वपूर्ण चर्चा की। इससे पहले कल ही मंत्रिमंडल विस्तार किया गया। प्रदेश मंत्रिमंडल कुल 28 मंत्री शामिल किए गए हैं। नए मंत्रियों के साथ आज ये पहली बैठक है। मुख्यमंत्री डॉक्टर मोहन यादव की अध्यक्षता में आज मंत्रालय में जनप्रतिनिधियों और वरिष्ठ अधिकारियों के साथ हुई बैठक में भोपाल के बीआरटीएस को चरणबद्ध रूप से हटाने का निर्णय लिया गया। इस निर्णय से व्यस्त मार्गों पर यातायात का दबाव कम हो सकेगा और स्थानीय परिवहन व्यवस्था को अधिक सुविधाजनक बनाया जा सकेगा। बीआरटीएस के स्थान पर सेंटर रोड डिवाइडर बनाया जाएगा। बैठक में रोड के चौड़ीकरण के संबंध में आवश्यक दिशा निर्देश दिए गए हैं। एक अन्य बैठक में मुख्यमंत्री डॉक्टर मोहन यादव ने संभागों के प्रभारी, सभी अपर मुख्य सचिवों और सभी अतिरिक्त पुलिस महानिदेशक से चर्चा की। मुख्यमंत्री ने बैठक में अधिकारियों को निर्देश देते हुए कहा कि शहरों में यातायात प्रबंध सुगम बनाएँ। मंगलवार की जनसुनवाई के अलावा भी प्रतिदिन समस्याओं का उचित समाधान किया जाए। पटवारी और अन्य कर्मचारी रात्रि विश्राम कर ग्राम की समस्याएँ हल करें। श्री यादव ने कहा कि वीआईपी दौरे के समय आम जनता परेशान न हो, इस बात का विशेष ध्यान रखा जाए। केंद्र सरकार ने कहा है कि स्टार्टअप ने विभिन्न क्षेत्रों में 12 लाख से अधिक लोगों को रोजगार के अवसर मुहैया कराए हैं। देश में ये रोजगार के अवसर एक लाख चौदह हजार स्टार्टअप्स के माध्यम से प्रदान किए गए हैं। वाणिज्य और उद्योग मंत्रालय ने एक वक्तव्य में बताया कि भारत इस वर्ष वैश्विक नवाचार इंडेक्स में चालीसवें पायदान पर पहुँच गया है, जबकि 2015 में भारत इक्यासीवें स्थान पर था। मेक इन INDIA अभियान के दूसरे चरण में भारत को विश्व में विनिर्माण का केंद्र बनाने के लिए सत्ताईस विभिन्न क्षेत्रों पर ध्यान दिया जा रहा है।
ये समाचार आप आकाशवाणी भोपाल से सुन रहे हैं। हमारे समाचारों को अब आप कभी भी और कहीं भी अपनी सुविधा के अनुसार सुन सकते हैं। ये समाचार बुलेटिन यूट्यूब, ट्विटर और फेसबुक पर A I R news Bhopal page पर भी सुने जा सकते हैं। इसके अलावा आप हमारी website news on A I R dot N I C dot I N पर अथवा A I R news app पर भी समाचार सुन सकते हैं।
ब्रेक के बाद समाचारों में एक बार फिर आपका स्वागत है। प्रधानमंत्री NARENDRAMODI कल वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से विकसित भारत संकल्प यात्रा के लाभार्थियों से संवाद करेंगे। इस कार्यक्रम में देशभर से विकसित भारत संकल्प यात्रा के हजारों लाभार्थी शामिल होंगे। कार्यक्रम में केंद्रीय मंत्री, सांसद, विधायक और स्थानीय स्तर के प्रतिनिधि भी शामिल होंगे। विकसित भारत संकल्प यात्रा केंद्र सरकार की प्रमुख योजनाओं की संतृप्ति प्राप्त करने के लिए शुरू की गई है ताकि ये सुनिश्चित किया जा सके कि इन योजनाओं का लाभ सभी लक्षित लाभार्थियों तक समयबद्ध तरीके से पहुंचे। इस वर्ष पंद्रह नवंबर को इसकी शुरुआत के बाद से प्रधानमंत्री ने मोदी जी ने समूचे देश में विकसित भारत संकल्प यात्रा के लाभार्थियों के साथ नियमित रूप से बातचीत की है। प्रदेश में विकसित भारत संकल्प यात्रा जारी है। अशोकनगर जिले में चंदेरी विधायक जगन्नाथ सिंह रघुवंशी ग्राम पंचायत गहोरा विकसित भारत संकल्प यात्रा में शामिल हुए। आयोजित शिविरों में प्रधानमंत्री आवास योजना, आयुष्मान, प्रधानमंत्री गरीब कल्याण अन्न योजना, प्रधानमंत्री उज्ज्वला योजना, कृषि, स्वास्थ्य, पेंशन सहित अन्य विभागों द्वारा योजनाओं संबंधित स्टॉल भी लगाए गए। सीहोर जिले में यात्रा के दौरान जिला एवं ब्लॉक स्तरीय अधिकारियों द्वारा शासकीय योजना एवं कार्यक्रम के बारे में जानकारी दी जा रही है। गुना में आज राघौगढ़ की ग्राम पंचायत रामनगर एवं नौहर में विकसित भारत संकल्प यात्रा का आयोजन किया गया, जिसमें सांसद रोडमल नागर ने हिस्सा लिया। श्री नागर ने कहा कि संकल्प यात्रा का उद्देश्य प्राप्त आवेदनों का निराकरण करना और पात्र हितग्राहियों को योजनाओं की जानकारी देना व मौके पर लाभ दिलाना है। इसी तरह यात्रा चाचौड़ा के ग्राम पंचायत गीताखेड़ी एवं लखनवास भी पहुंची। शिवपुरी जिले में आज शिवपुरी जनपद के ग्राम पंचायत सुहारा व टोंगरा में शिविर लगाए गए। इस दौरान केंद्र सरकार द्वारा चलाई जा रही योजनाओं की जानकारी ग्रामीणों को दी गई। अनूपपुर की ग्राम पंचायत हरद बदरा, जनपद पंचायत जैतहरी की ग्राम पंचायत बर्री तथा चकेठी में कल यात्रा निकाली जाएगी। खंडवा में यात्रा जारी है। ग्राम पंचायत मौजवाड़ी मॉल में आज यात्रा रथ पहुंचने पर स्वागत किया गया। और अब मौसम। प्रदेश के मौसम में तेजी से बदलाव का दौर जारी है। ऐसे में नए साल तक तापमान में और गिरावट की आशंकाएं जताई जा रही हैं। वहीं उनतीस दिसंबर से वेस्टर्न डिस्टर्बेंस के कारण हल्की बारिश देखने को मिल सकती है। प्रदेश के मौसम के बारे में और अधिक जानकारी दे रहे हैं मौसम वैज्ञानिक एस एन साहू।
प्रदेश में अभी जो है ठंड की गतिविधि थोड़ी आसपास ही चल रही है। ठंड के जो नॉर्मल है टेम्परेचर वही चल रहे हैं, क्योंकि एक वेस्टर्न डिस्टर्बेंस है जो कि अभी के नॉर्थ INDIA में ही है, उसकी वजह से काफ़ी जगह अपना फॉग भी देखे देखने को मिल रहा है। विंड पैटर्न भी थोड़ा सा बदला हुआ है क्योंकि ईस्टर्ली विंड अभी आ रही है, उससे वजह दिन के तापमान थोड़े से ज़्यादा जा रहे हैं, रात के तो जैसे कमी आ रहे हैं। और अभी एक जो है आ, उनतीस तीस तारीख में एक डब्ल्यू डी और आने वाला है, जिस वजह से अपना तीस इकतीस तारीख में जो है मध्य प्रदेश में काफ़ी जगह जो है बारिश देखने को मिल सकती है। और एक और एक के बाद दो तीन तारीख में भी बारिश होने की चांसेस हो सकता है अपना पूरा MP भी कवर हो जाए उसमें, तो कहीं कहीं पे ओलावृष्टि भी हो सकती है। तो उसके बाद जब ये अपना जो डब्ल्यू डी है ये निकल जाएगा, उसके बाद फिर और ज़्यादा ठंड पड़ने की।
अब कुछ समाचार संक्षेप में। प्रदेश में इस वर्ष अब तक तीन लाख तीस हजार विद्यार्थियों को पिछड़ा वर्ग पोस्ट मैट्रिक छात्रवृत्ति उपलब्ध कराई गई है। इन विद्यार्थियों को छात्रवृत्ति के रूप में लगभग चार सौ उनसठ करोड़ रुपए की राशि का वितरण किया गया है। नीमच में शासकीय औद्योगिक प्रशिक्षण संस्थान जावद में उनतीस दिसंबर प्लेसमेंट कैंपस ड्राइव आयोजित किया जा रहा है, जिसमें दसवीं पास सभी ट्रेड के आईटीआई उत्तीर्ण में अठारह से पच्चीस वर्ष आयु के प्रशिक्षणार्थी शामिल हो सकते हैं। अशोकनगर में आज प्रधानमंत्री विश्वकर्मा योजना एवं पीएम जनमन योजना का संयुक्त प्रशिक्षण आयोजित किया गया। सीहोर जिले में आगामी एक जनवरी से बाईस जनवरी 2024 के मध्य मतदाता सूची में दावे आपत्ति प्राप्त करने की कार्यवाही की जाएगी और मतदाता सूची का अंतिम प्रकाशन आठ फरवरी को किया जाएगा। खंडवा में सहायक कृषि यंत्री ने बताया कि मल्टीक्रॉप थ्रेशर, मैकेनिकल, हाइड्रोलिक यंत्रों हेतु आवेदन आमंत्रित किए गए हैं। गुना जिले में उनसठ पंचों का निर्विरोध चुनाव हुआ। जिले में रिक्त पंच पदों के लिए पंद्रह दिसंबर को सूचना का प्रकाशन किया गया था। बाईस दिसंबर को नाम निर्देशन की अंतिम तिथि निर्धारित थी। खंडवा में आज अपर कलेक्टर ने कलेक्ट्रेट के सभाकक्ष में जनसुनवाई कार्यक्रम में अपनी समस्याओं के आवेदन लेकर आए विभिन्न नागरिकों की समस्याएं सुनी। छिंदवाड़ा में कृषि विशेषज्ञों ने गेहूं उत्पादक किसानों को सिंचाई करने की सलाह दी है। विशेषज्ञों ने आलू टमाटर फसल निगरानी करने को कहा है। अंत में मुख्य समाचार एक बार फिर। प्रदेश के नए मंत्रिमंडल की हुई पहली बैठक, जन कल्याणकारी योजनाओं पर हुई चर्चा। यातायात व्यवस्था सुधारने के लिए भोपाल में बीआरटीएस को हटाने के दिए गए निर्देश। प्रधानमंत्री NARENDRAMODI कल वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से विकसित भारत संकल्प यात्रा के लाभार्थियों से करेंगे संवाद। और प्रदेश में उनतीस दिसंबर से हल्की बारिश के आसार, तापमान में और गिरावट की संभावना। आज इस बुलेटिन में बस इतना ही। नमस्कार।